तो चलिए प्रोटिस्टा के एक अनदर ग्रुप को देखते हैं, Euglenoids. Protista में एक ग्रुप है जिसको क्या कहते हैं, Euglenoids. इसका नाम इसके मोस्ट इम्पॉर्टेंट ऑर्गेनिज्म Euglena पर बेस्ड है। Euglenoids जो होते हैं ये मेनली फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म है, लेकिन साल्टी वाटर में भी, मार्सेस में और इवन मॉइस्ट सॉइल में भी Euglenoids पाए जाते हैं। Euglenoids जो हैं ये फ्रेश वाटर में मेनली पाए जाते हैं, लेकिन कुछ स्पीसीज हैं जो कि साल्टी वाटर, मार्सेस और मॉइस्ट सॉइल में पाए जाते हैं। और ये जो ऑर्गेनिज्म फ्रेश वाटर में होते हैं ये पॉन्ड्स में पाए जाते हैं, जहाँ पे वाटर स्टेगनेंट होता है, मतलब रनिंग वाटर नहीं होता है, वहाँ पे ये ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं। और यह प्रोटिस्टा का सबसे लार्जेस्ट और मोस्ट हेटेरोजीनियस ग्रुप है। ये जो ऑर्गेनिज्म है इनमें पेलिकल पाया जाता है। पेलिकल क्या है? एक्चुअली इन ऑर्गेनिज्म, इन ऑर्गेनिज्म में सेल वॉल एब्सेंट होता है, सेल वॉल नहीं होता है, उसकी जगह पे एक कवरिंग होती है जिसको पेलिकल कहते हैं और वो प्रोटीन रिच लेयर है। ठीक है, इसकी वजह से जो ये Euglenoids हैं, जो ये ऑर्गेनिज्म है, इनका बॉडी फ्लेक्सिबल होता है। जैसा मैंने बताया कि Euglena इस ग्रुप का मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गेनिज्म है और आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से Euglena ही इंपॉर्टेंट है, तो हम उसी के बारे में मेनली आगे पढ़ेंगे। तो ये जो Euglenoids होते हैं ये बाइफ्लैजिलेट होते हैं, मतलब इनमें टू फ्लैजिला पाया जाता है। एक फ्लैजिला जो है वह शॉर्ट होता है जबकि दूसरा लॉन्ग फ्लैजिला होता है। हम आगे देखेंगे पिक्चर में तो आपको अच्छे तरीके से समझ आएगा। और फ्लैजिला के बेस पे क्या होता है, एक लाइट सेंसिटिव स्वेलिंग होती है, मतलब वो लाइट को सेंस करने वाली एक स्वेलिंग होती है जिसको क्या बोलते हैं, पैराफ्लैजिलर बॉडी। यह फोटोसेंसिटिव होता है, मतलब फोटो रिसेप्टर होता है। जो पैराफ्लैजिलर बॉडी है ये क्या है, यह क्या है, यह फोटो रिसेप्टर है, यह फोटो रिसेप्टर है। जो ये पैराफ्लैजिलर बॉडी है या ये जो स्वेलिंग फ्लैजिलम के बेस पे पाया जाता है उसको क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं photo receptor. Flagella plural word है, ये सिंगुलर फ्लैजिलम है। तो एक फ्लैजिला जो होता है उसके बेस पे उसके बेस पे एक साइड एक स्वेलिंग होती है जो कि लाइट सेंसिटिव होती है, जो कि फोटो रिसेप्टर है, और इसको क्या बोलते हैं, पैराफ्लेजरल बॉडी। और वहीं पे दूसरे साइड क्या मिलता है, एक रेड आई स्पॉट मिलता है जिसको स्टिग्मा कहते हैं। एक्चुअली ये जो रेड आई स्पॉट है ये क्या करता है, ये पर्टिकुलर वेवलेंथ की लाइट जो है वो पैराफ्लेजरल बॉडी तक फिल्टर करके पहुंचाता है। मतलब क्या करता है कि अगर लाइट जब पड़ती है तो रेड आई स्पॉट जिसको स्टिग्मा बोलते हैं उससे लाइट फिल्टर हो जाता है और वो पर्टिकुलर वेवलेंथ की जो लाइट है वो पैराफ्लेजरल बॉडी पर पड़ता है, जिससे कि ये जो ऑर्गेनिज्म है Euglena है, ये क्या करता है कि ये लाइट को सेंस करके उसी डायरेक्शन में स्विम करता है, मतलब उसी लाइट को फॉलो करता है, उस डायरेक्शन में ये स्विम करता है। और Euglena को कनेक्टिंग लिंक कहते हैं, Euglena को कनेक्टिंग लिंक कहते हैं। क्यों कहते हैं कनेक्टिंग लिंक? कनेक्टिंग लिंक कहते हैं किसके बीच में, प्लांट और एनिमल किंगडम के बीच में। प्लांट और एनिमल किंगडम के बीच का कनेक्टिंग लिंक क्या है, किसको कहते हैं, Euglena को कहते हैं। देखिए, क्योंकि Euglena is the most important organism of this group और यही आपकी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए इम्पॉर्टेंट है, तो हम यहाँ पे जो कुछ भी पढ़ रहे हैं वो हम जो कुछ भी पढ़ रहे हैं वो सिर्फ हम Euglena को टारगेट करके पढ़ रहे हैं, ठीक है। और Euglena प्लांट और एनिमल किंगडम के बीच का कनेक्टिंग लिंक है। ऐसा क्यों? क्योंकि इसमें दोनों फीचर पाए जाते हैं, कुछ प्लांट किंगडम के फीचर्स होते हैं और कुछ एनिमल किंगडम के फीचर्स होते हैं। जैसे प्लांट किंगडम का फीचर क्या है सबसे इंपॉर्टेंट, क्लोरोप्लास्ट। तो Euglena में क्लोरोप्लास्ट भी पाया जाता है। अगर सनलाइट नहीं है तो ये Euglena जो है होलोजोइक न्यूट्रिशन करता है, यह फूड को इंजेस्ट करता है जैसे कि एनिमल करते हैं। तो ये फोटोसिंथेसिस भी करता है, मतलब इसमें ऑटोट्रॉफी, ये ऑटोट्रॉफी भी शो करता है और साथ ही साथ हेटेरोट्रॉफी भी शो करता है। ये होलोजोइक न्यूट्रिशन कर सकता है, ये सेप्रोजोइक, सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन भी पाया जाता है। सेप्रोफाइटिक उन स्पीसीज में पाया जाता है जिनमें कि क्लोरोप्लास्ट ना हो, जबकि होलोजोइक हो या सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन है, जब ये Euglena लाइट में नहीं रहता है, डार्क में रहता है या लाइट बहुत डिम होती है, तब यह होलोजोइक न्यूट्रिशन या हेटेरोट्रॉफी शो करता है। सेम वही चीज यही कि इनमें जो न्यूट्रिशन होता है वो क्या होता है, मिक्सोट्रॉफिक, मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन पाया जाता है Euglena में, जो कि फोटोसिंथेटिक होता है सनलाइट के प्रेजेंस में, जो कि प्लांट लाइक फीचर है। और जब Euglena डार्क या डिम लाइट में होता है तो ये।
हेटेरोट्रॉफिक न्यूट्रिशन शो करता है, जो कि एनिमल लाइक फीचर है। हेटेरोट्रॉफी होलोजोइक होता है, ये फूड को डायरेक्ट इंजेस्ट कर लेता है। जो अदर स्मॉलर ऑर्गेनिज्म है पॉन्ड्स में, उनका ये शिकार करता है, मतलब ये इसका बिहेवियर जो है प्रीडेटर जैसा बिहेवियर है। तो ये मैंने Euglena का एक स्ट्रक्चर बनाया है, रफली स्कीमेटिक डायग्राम है, आपको समझाने के लिए कि इसमें क्या इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है जो कि आपको एग्जाम में मदद करेगा। तो सबसे पहले इसमें क्या आपको याद रखना है कि Euglena में पेलिकल पाया जाता है, पेलिकल पाया जाता है Euglena में। पेलिकल क्या है? ये जो आउटर कवरिंग है, ये प्रोटीन रिच कवरिंग जो है, इसी को पेलिकल कहते हैं। Euglena में सेल वॉल नहीं पाया जाता है, सेलुलोजिक सेल वॉल नहीं पाया जाता है। Euglena जो है प्लांट और एनिमल दोनों के बीच का कनेक्टिंग लिंक है और Euglena में सेल वॉल की जगह पेलिकल पाया जाता है। पहला चीज आपको ये याद रखना है। दूसरा चीज, इसमें एक रिजर्वायर होता है। रिजर्वायर क्या है? ये जो देख रहे हैं रिजर्वायर है, ये जो फ्लास्क जैसा, ये क्या है? यही रिजर्वायर है, फ्लास्क शेप्ड स्ट्रक्चर है। इसका जो ये नीचे वाला पोर्शन है इसको रिजर्वायर कहते हैं। एक्चुअली इस पूरे स्ट्रक्चर को गलेट कहते हैं। क्या कहते हैं? गलेट। आपको किसी किसी बुक में आप देखेंगे गलेट लिखा मिलता है। तो ये गलेट पूरे स्ट्रक्चर को कहते हैं। एक्चुअली रिजर्वायर जो होता है ये नीचे वाला हिस्सा है, जो थोड़ा सा बेस वाला हिस्सा है, उसी को रिजर्वायर कहते हैं। और इसमें फ्लैजिला पाया जाता है, ये सिंगुलर फ्लैजिलम है, मतलब इसमें दो फ्लैजिला पाया जाता है। ये लॉन्ग फ्लैजिला है, देखिए यहाँ से शुरू हुआ है, देखिए यहाँ से शुरू होके ऐसे यहाँ तक आया है। तो ये क्या है आपका फ्लैजिला है, फ्लैजिलम है, लॉन्ग फ्लैजिलम। और ये एक छोटा सा देखिए, ये छोटा सा जो है ये क्या है? ये शॉर्ट फ्लैजिलम है। ये भी फ्लैजिलम है, ये शॉर्ट फ्लैजिलम है। ये क्या है? ये, ये शॉर्ट है, ये शॉर्ट फ्लैजिलम है, जबकि ये लॉन्ग है। तो एक फ्लैजिला बॉडी से बाहर आ जाता है, जबकि दूसरा फ्लैजिला बॉडी के अंदर ही रहता है, वो बाहर नहीं आ पाता है, क्योंकि इन दोनों के बेस पे ब्लिफेरोप्लास्ट पाया जाता है। इन दोनों के बेस पे ब्लिफेरोप्लास्ट पाया जाता है, ब्लिफेरोप्लास्ट। तो इन दोनों के बेस पे ब्लिफेरोप्लास्ट पाया जाता है, इसलिए यहाँ पे कहा जाता है कि Euglena में दो फ्लैजिला पाया जाता है। तीसरा स्ट्रक्चर तीसरा स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है, वो क्या है, ये रेड आई स्पॉट होता है। ये देखिए, ये रेड आई स्पॉट है, ठीक है, ये आपका रेड आई स्पॉट है जिसको स्टिग्मा भी कहते हैं। तो ये आपका आई स्पॉट हो गया। नेक्स्ट क्या है, फोटो रिसेप्टर, जिसको पैराफ्लैजेलर बॉडी कहते हैं। ये जो फोटो रिसेप्टर है, एक फ्लैजिला जो लॉन्ग फ्लैजिला है उसके एक साइड में होता है। तो ये देख रहे हैं, ये जो रेड मैंने बनाया है, ये जो रेड है ये क्या है, ये पैराफ्लैजेलर बॉडी है, पैराफ्लैजेलर बॉडी है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर क्या पाया जाता है Euglena में, कंट्रैक्टाइल वैक्यूल। ये जो स्ट्रक्चर है कंट्रैक्टाइल वैक्यूल है। जो ये कंट्रैक्टाइल वैक्यूल है ये रिजर्वायर के आसपास पाया जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट फीचर क्या है, क्लोरोप्लास्ट। तो ये आप ग्रीन ग्रीन स्ट्रक्चर देखिए, ये सब क्लोरोप्लास्ट हैं। Euglena में एक इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको पैरामाइलॉन कहते हैं। ये देखिए पूरे साइटोप्लाज्म में पैरामाइलॉन बॉडीज मिलता है। पैरामाइलॉन क्या है, ये स्टार्च जैसा कार्बोहाइड्रेट है, यह ग्लूकोज का पॉलीमर है। ये पैरामाइलॉन क्या है, पैरामाइलॉन सिमिलर टू स्टार्च है और ये पायरेनॉइड से बनता है, पायरेनॉइड्स। तो Euglena में पायरेनॉइड्स पाया जाता है और नहीं भी पाया जाता है। अगर पाया जाता है तो इससे क्या बनता है, इससे बनता है पैरामाइलॉन। तो ये जो पैरामाइलॉन है ये क्या है, ये कार्बोहाइड्रेट है, स्टार्च जैसा ही कार्बोहाइड्रेट है। और ये Euglena जो है अपना जो फोटोसिंथेट है, मतलब फोटोसिंथेसिस के बाद जो फूड होता है उसको स्टोर इसी फॉर्म में करता है पैरामाइलॉन बॉडीज के रूप में। पैरामाइलॉन केमिकली क्या है, ये पॉलीमर है, ये पॉलीमर है ग्लूकोज के। सो पैरामाइलॉन क्या है, यह पॉलीमर है किसका, ग्लूकोज का। कैसा पॉलीमर है, बीटा वन थ्री पॉलीमर है, बीटा वन थ्री पॉलीमर है किसका, ग्लूकोज का। किसका, ग्लूकोज का, ग्लूकोज का। तो मेनली ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको याद होना चाहिए। जैसे क्या हुआ, पेलिकल हो गया, पेलिकल क्या है, पायरेनॉइड्स क्या होते हैं, पायरेनॉइड्स से पैरामाइलॉन बनता है, तो पैरामाइलॉन क्या है, पायरेनॉइड्स क्या है, क्लोरोप्लास्ट तो आपको याद ही रहेगा क्योंकि ये कनेक्टिंग लिंक है तो प्लांट और एनिमल के बीच में, तो क्लोरोप्लास्ट की वजह से इसको प्लांट का फीचर मिलता है, इसलिए इसको तो आप याद ही रखेंगे। एक कंट्रैक्टाइल वैक्यूल है, शॉर्ट फ्लैजिलम, शॉर्ट फ्लैजिलम, और लॉन्ग फ्लैजिलम, ये आपको याद रहेगा, आपको याद रहना चाहिए। रिजर्वायर जो होता है उसके बारे में आपको याद रहना चाहिए। आई स्पॉट या स्टिग्मा क्या है, उसी तरह से फोटो रिसेप्टर कौन सा है Euglena का, जिसको पैराफ्लैजिलर बॉडी कहते हैं, वो याद रहना चाहिए। इसके अलावा भी कुछ ऑर्गेनल्स पाए जाते हैं इसमें, उसको भी देख लेते हैं। Nucleus, nucleolus, mitochondria, endoplasmic reticulum और गाल्जी अपरेटस, ये सब भी इसमें पाए जाते हैं। तो आपका ये स्ट्रक्चर न्यूक्लियस हो गया, ये स्ट्रक्चर न्यूक्लियोलस हो गया, आपका ये माइटोकॉन्ड्रिया देखिए एक ये है और ये भी माइटोकॉन्ड्रिया है, ऐसे माइटोकॉन्ड्रिया है, और ये न्यूक्लियस से लगा हुआ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम होता है, और ऐसा ही स्ट्रक्चर आपको कुछ मिले सिस्टर्नी टाइप तो वो गाल्जी अपरेटस होता है, वो साइटोप्लाज्म में आपको मिलेगा। तो ये Euglena का स्ट्रक्चर था। इसमें कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको याद रखनी है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। चलिए इसको क्विकली रिवाइज कर लेते हैं तो आपको हेल्प होगा। देखिए ये आपका Euglena हो गया। इसमें सबसे पहले हमें क्या याद रखना है, पेलिकल, फिर रिजर्वायर, फिर लॉन्ग फ्लैजिलम, फिर शॉर्ट फ्लैजिलम, आई स्पॉट जिसको स्टिग्मा बोलते हैं, फोटोरिसेप्टर मतलब पैराफ्लैजिलर बॉडी हो गया, कंट्रैक्टाइल वैक्यूल हो गया, ये आपका क्लोरोप्लास्ट हो गया, ये पैरामाइलॉन हो गया जो कि पायरेनॉइड से बनता है, ये आपका न्यूक्लियस, ये आपका न्यूक्लियोलस, ये आपका माइटोकॉन्ड्रिया, ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और ये, और ये आपका गाल्जी अपरेटस। जिस Euglena के जिस स्पीसीज में पायरेनॉइड्स नहीं पाए जाते हैं या पैरामाइलॉन नहीं पाए जाते हैं या क्लोरोप्लास्ट या क्लोरोप्लास्ट नहीं पाए जाते हैं, मतलब ये एब्सेंट है Euglena की स्पीसीज में, तो वो स्पीसीज सैप्रोफाइटिक, सैप्रो, सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन शो करते हैं, सैप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन शो करते हैं। होप कि आपको ये लेक्चर पसंद आया होगा। देखिए पढ़ना तो बहुत है, लेकिन कम पढ़िए, एक टॉपिक पढ़िए, उसको अच्छे तरीके से कवर करने की कोशिश किया करिए तो आपको हेल्प मिलेगा। बस इस लेक्चर को देखने के बाद एक बार इसको दोबारा फिर से आप देख लेंगे तो आपको Euglena से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आप उसे बड़े आसानी से सही कर पाएंगे। स्पेशली इस फिगर को, इस एरिया को, इस पोर्शन को आप दो तीन बार देख लीजिए तो सारा क्वेश्चन आप Euglena से रिलेटेड बड़े आराम से कर लेंगे।
इस ग्रुप में भी एसेक्सुअल सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है। तो इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन बाइनरी फिशन के द्वारा होता है, जबकि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में कॉन्जुगेशन होता है आइसोगैमेट्स के बीच में। अमीबॉइड टाइप के आइसोगैमेट्स होते हैं, उनका कॉन्जुगेशन होता है। और अनफेवरेबल कंडीशन में इंसिस्टमेंट पाया जाता है, सिस्ट फॉर्मेशन होता है।